Hello everybody, welcome to KAG Education. देखिए, आज हम the Hindu का ये SET2 है जिसमें हम ट्रांसलेशन सीखेंगे। आपका बहुत सारा प्यार मिला पहले वीडियो में और I hope हर दिन के साथ हम अपने इस वीडियो के स्टैंडर्ड को बढ़ाते जाएंगे और आपकी उम्मीदों पर खरा उतरेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप अगर आप शेयर करते हैं तो हमें भी मोटिवेशन मिलेगा। चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं आज का हम ट्रांसलेशन। देखिए, इस ट्रांसलेशन को बताने से पहले पहले मैं आपको बता दूं कि ये बेसिकली ये जो आर्टिकल है, ये आर्टिकल है क्या। तो ये आर्टिकल कवर करता है, इसमें बताया गया है कि हाई कोर्ट ने अभी-अभी गवर्नमेंट को आदेश दिया है कि दिल्ली का जो यमुना पुश्त का एरिया है वहाँ पर जो लोगों को स्थानांतरित किया गया है, जो मजदूर गरीब थे उनको जो स्थानांतरित किया गया है, उनके लिए खाने पीने की व्यवस्था, अ, सुचारू रूप से रहे। तो अब हम पढ़ते हैं इसके हेडिंग को। सबसे पहले हेडिंग पढ़ते हैं, ensure food for stranded workers. यहाँ पर एक वर्ड आया है स्ट्रैंडेड। इस स्ट्रैंडेड का मतलब क्या होता है? इस स्ट्रैंडेड का मतलब होता है असहाय। अच्छा, मैं आपको बता दूं कि इस, अ, वीडियो में आप इसकी पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो आपको पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी और इस पीडीएफ में मैंने जो पैसेज लिया उसका ट्रांसलेशन भी कर दिया है, साथ ही साथ उसकी जो मीनिंग है वो भी यहाँ पर लिख दी है। तो इस तरह से आपको बहुत बेनिफिट हो जाएगा। तो चलिए फिर से पढ़ते हैं पैसेज को। तो यहाँ पर स्ट्रैंडेड का मतलब होता है असहाय, यानी किसी भी असहाय व्यक्ति को हम बोलेंगे स्ट्रैंडेड। ठीक है, मैं पेन थोड़ी सी मोटी कर लेता हूँ। Okay, ensure food for stranded worker, जो भी स्ट्रैंडेड वर्कर्स हैं, जो भी असहाय वर्कर्स हैं, उनको फूड सुनिश्चित करें। इंश्योर का मतलब होता है सुनिश्चित करना, ठीक है, उनको भोजन सुनिश्चित करें, ये हेडिंग है। अच्छा, यहाँ पर स्ट्रैंडेड जो लिख गया है, अब आप सोच रहे होंगे ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ठीक है, तो मान लिया ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है या फिर थर्ड फॉर्म है, ठीक है, जो भी है, लेकिन यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद आगे क्या लिख दिया गया है, यहाँ वर्कर्स लिख दिया गया है। यहाँ पर एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा स्ट्रक्चर मिलता है और उस स्ट्रक्चर में जो वर्ब की थर्ड फॉर्म जो होती है वो एडजेक्टिव का काम करती है, ठीक है। यहाँ पर वर्कर्स की विशेषता को बताया जा रहा है, वो वर्कर्स कैसे हैं, असहाय हैं, तो आपने क्या लिख दिया, स्ट्रैंडेड वर्कर्स। इसका एक एग्जाम्पल और भी आप ले सकते हैं। एग्जाम्पल इस तरह से होता है कि जब आप कहते हैं कि, अ, I have, I have a designed chocolate, S I G, S I G N E T, designed chocolate, ठीक है। जब आप कहते हैं I have a designed chocolate, मतलब मान लीजिए कोई चॉकलेट थी वो बहुत ही डिज़ाइनदार है, तो मेरे पास एक बहुत ही डिज़ाइन, डिज़ाइंड चॉकलेट है, तो यहाँ डिज़ाइंड बेसिकली वर्ब की तरह यूज़ होता है। I designed a picture, I designed a logo, ठीक है। तो वहां पर ये वर्ब की तरह काम कर रहा है, लेकिन जब इस वर्ब के आगे आगे आ गया डायरेक्टली चॉकलेट, तो यहाँ पर ये डिजाइंड जो है ये, ये एडजेक्टिव की तरह काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो स्टैंडर्ड वर्कर्स है, स्टैंडर्ड वर्ब की तरह भी काम कर सकता है, और इस यहाँ पर बेसिकली चूंकि एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, इसलिए यहाँ पर असहाय मजदूरों की बात हो रही है। तो ये एक ब्यूटीफुल स्ट्रक्चर आपको देखने को मिला। अब उसकी छोटी हेडिंग जो है, अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो छोटी हेडिंग एक बड़ी हेडिंग होती है, उसकी एक सब हेडिंग होती है और उसमें बताया जाता है कि बेसिकली वो पैसेज कह क्या रहा है। High court tells us government to assist inhabitants of Yamuna Pusht. Yamuna Pusht एक एरिया का नाम है और उसमें हाई कोर्ट क्या कह रहा है, टेल्स, ऑर्डर दे रहा है। हाई कोर्ट टेल्स, यहाँ देखिए हाई कोर्ट सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वर्ब भी सिंगुलर लगाई गई, और वर्ब को सिंगुलर कैसे बनाया जाता है, एस या ई एस लगाकर। हाई कोर्ट कहती है किससे, केंद्र सरकार से, यहाँ गवर्नमेंट का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट से या फिर, अ, अरविंद केजरीवाल की सरकार को। सरकार को कहती है क्या कहने के लिए, टू असिस्ट करने के लिए। असिस्ट का मतलब होता है सहायता पहुंचाना, सहायता करना। टू असिस्ट इनहैबिटेंट्स, इनहैबिटेंट्स का मतलब क्या होता है, निवासी, यानी जब आप, आप, आप कहाँ के इनहैबिटेंट्स हैं, आप अपने एरिया के इनहैबिटेंट्स हैं। तो यमुना पुस्त के जो निवासी हैं उनको गवर्नमेंट सहायता प्रदान करे, ऐसा हाई कोर्ट ने बोला है। अब हम पैसेज को पढ़ते हैं। The Delhi Delhi high court has, verb की, हैज के साथ क्या आएगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म, हैज डायरेक्टेड, ठीक है, यहाँ has directed the city government, high court ने निर्देश दिए हैं, किसको दिए गए हैं, सिटी गवर्नमेंट को, to continue taking necessary steps, कि जारी रखें, जारी रखें क्या लेना, एक आवश्यक, आवश्यक स्टेप्स को लेना, किस लिए, टू इंश्योर, इंश्योर करने के लिए, इंश्योर का मतलब सुनिश्चित करना, टू इंश्योर सुनिश्चित करने के लिए, there is no dearth of food. Dearth का मतलब क्या होता है, कमी, डर्थ का मतलब क्या होता है, कमी, याद रख लेना, डर्थ ऑफ फूड, कि वहां पर किसी भी तरह की नो डर्थ, कोई भी कमी फूड की ना हो। पोर्टेबल वाटर, पोर्टेबल का क्या मतलब होता है, पोर्टेबल का मतलब होता है पीने योग्य, पीने योग्य पानी की कमी ना हो, पावर की कमी ना हो, और सैनिटेशन की कमी ना हो, मतलब स्वच्छता की कमी ना हो। इन शेल्टर्स, शेल्टर्स का मतलब आश्रय, क्योंकि मजदूरों को एक आश्रय शेल्टर्स प्रदान किए गए हैं, वहीं पे मजदूर रह रहे हैं। इन शेल्टर्स वेयर, वेयर यहां पर क्या है, वेयर यहां पर कंजंक्शन का काम कर रहा है। वेयर द इनहैबिटेंट्स, जहां पर जो निवासी लोग हैं, the inhabitants of Yamuna Pusht, Yamuna Pusht के जो निवासी लोग हैं, हैव नाउ बीन रीलोकेटेड, जहां पर, अ, यमुना पुस्त के निवासियों को हैव नाउ बीन रीलोकेटेड, यहां देखिए हैव के साथ बीन लगा है और बीन के साथ आईएनजी और हमेशा लगता है, लेकिन यहाँ पर we three लगा दिया गया है। इसका मतलब ये स्ट्रक्चर पैसिव में हो गया है। इसका मतलब कहने की ये कह, जो लाइन है वो ये कह रहा है कि शेल्टर्स जहां पर उस, उस शेल्टर्स में, मतलब उस आश्रय में जहां पर यमुना पुष्प के लोगों को रिलोकेट किया गया है, पुनर्स्थापित किया गया है, और द लेबर कैंप्स, या फिर जो लेबर कैंप्स हैं कहां पर, Sarai Kale Khan, throughout the lockdown period, lockdown period के दौरान वहां पर क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, no dearth of food, food की कमी नहीं होनी चाहिए, पोर्टेबल वाटर की कमी नहीं होनी चाहिए, पावर की कमी नहीं होनी चाहिए और स्वच्छता की कमी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, यहां तक क्लियर है। आगे ओवर 4000 इनहैबिटेंट्स, लगभग मतलब ऑलमोस्ट यानी पूरे 4000 इनहैबिटेंट्स जो निवासी हैं ड्यूरिंग द हियरिंग, मतलब हियरिंग का मतलब होता है जब कोर्ट में सुनवाई होती है उसको, सुनवाई के दौरान डन थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, कैसे उन, उन ये जो हियरिंग हुई है, हियरिंग वो किसके कैसे हुई है, ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। आजकल आपको पता है कोर्ट में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ही हो सकता है क्योंकि लॉकडाउन वहां पर ही फॉलो हो रहा है, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये जो हियरिंग हुई है। Additional solicitor general, additional solicitor general जो होते हैं वो राज्य मंत्री होते हैं। एडिशनल सॉलिसिटर जनरल कौन है, संजय जैन है, और वो क्या कह रहे हैं, appearing for Delhi urban shelters, ये अपीयर हुए, ठीक है, कि अब भाई कोर्ट में अगर हियरिंग होगी तो दो पक्ष होते हैं, तो दिल्ली के जो शेल्टर्स हैं, मतलब दिल्ली के अर्बन शेल्टर्स में के लिए Delhi urban shelter improvement board यानी DUSIB के लिए जो है वो कौन अपीयर हुए थे, वो संजय जैन, ये है एडिशनल सॉलिसिटर जनरल, ठीक है। और इन्होंने क्या किया, सबमिटेड, इन्होंने सबमिट किया that there were 4229 inhabitants living at Yamuna Pusht, और इन्होंने बताया कोर्ट को कि वहां पर 4229 निवासी रह रहे हैं, कहाँ के, यमुना पुश्त के। बिटवीन अप्रैल 14 एंड अप्रैल 16, यानी 14 अप्रैल से 16 अप्रैल के बीच 3600 हैव बीन शिफ्टेड, 3600 को शिफ्ट किया गया, 3600 जो वहां के यमुना पुश्त के निवासी थे उनको शिफ्ट किया गया है to different schools in east, west and northern north west Delhi. कहाँ शिफ्ट किया गया है, विभिन्न विद्यालयों में, पूर्व का विद्यालय, पश्चिम का विद्यालय और उत्तर पश्चिम की दिल्ली जो लोकेशन है वहां के विद्यालयों में कितने 3600 को हैव बीन शिफ्टेड। यहाँ पे भी देखिए बीन शिफ्टेड आ गया, यानी बीन के साथ आईएनजी ना लगकर जब वही वी थ्री आ जाता है तो वो पैसिव वॉइस हो जाता है, और पैसिव वॉइस में काम जो है वो सब्जेक्ट नहीं करता, उससे कराया जाता है। यानी ये जो यमुना पुश्त के लोगों को है उनको शिफ्ट किया गया, ठीक है। Now 600 have been shifted to Yamuna sports complex. 600 को कहाँ शिफ्ट किया गया? यमुना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में। थोड़ा मैं आगे बढ़ा लेता हूँ स्क्रीन। यमुना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में। And 358 have been shifted to shelters, और 358 लोगों को कहाँ पे शिफ्ट किया गया? टू शेल्टर्स, उन आश्रय शेल्टर होम्स यानी आश्रय स्थानों में, आश्रय घरों में, जो कि being run by the DUSIB, जो कि चलाए जा रहे हैं किसके द्वारा? बीइंग रन, चलाए जा रहे हैं, बीइंग रन का मतलब चलाए जा रहे हैं बाय द DUSIB, DUSIB के द्वारा, ठीक है। ही स्टेटेड, उन, उसने कहा that none of the daily wage workers, कोई भी डेली वेज वर्कर्स, कोई भी जो रोज की डेली वेज का, वेज का मतलब होता है मजदूरी, यानी रोज की जो मजदूरी प्राप्त करते हैं उनको डेली वेज वर्कर्स जो है मजदूर हैं, are now stranded for और लिविंग, यानी कोई भी नन ऑफ द डेली, यानी कोई भी जो रोज, रोज वाले मजदूर हैं, आर नाउ स्टैंडर्ड, वो सभी क्या है जो असहाय, मतलब कोई भी मजदूर अब असहाय नहीं रहा है, ठीक है। नन यहाँ पे लिख दिया गया है, कोई भी असहाय नहीं है, और लिविंग इन ओपन, और कोई भी खुले में नहीं रह रहा है यमुना किनारे, ठीक है। यमुना पुश्त जो है वो एरिया खुला एरिया था, वहां पे बहुत सारे मजदूर थे, इसीलिए बात हुई थी और किसी ने अपील किया था हाई कोर्ट में, तो उसी के बारे में बात किया जा रहा है कि अभी जो है वो DUSIB के जो, सॉलिसिटर, एडिशनल सॉलिसिटर जनरल जो है उन्होंने बताया कि अभी क्या है डेली वेज वर्कर्स के कोई भी इंसान असहाय अवस्था में नहीं है और कोई भी खुले स्थान में नहीं है, सभी को अलग-अलग जगह शिफ्ट कर दिया गया। यहाँ तक हमें समझ में आ जाता है। आगे बढ़ते हैं। On the issue of construction workers, construction workers के मुद्दे पर वर्किंग, और वो जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं वो वर्किंग एट कहाँ पर, वर्किंग कहाँ काम कर रहे हैं, प्रगति मैदान, ठीक है, जो कि प्रगति मैदान में वर्क करते हैं, and living at a labour camp at Sarai Kale Khan, और जो कि सराय काले खान जो लेबर कैंप जो मजदूरी स्थान बनाया गया है मजदूर लोगों के रहने का, वहां पर जो रह रहे हैं, the counsel appearing for Shapoorji Pallonji and company private limited, ये जो द काउंसिल, ये जो काउंसिल है किस चीज के लिए काउंसिल अपीयर हुई थी हाई कोर्ट में, फॉर शपूरजी पल, पलोंजी एंड कंपनी प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से जो अपीयरिंग हुआ था, उसने क्या किया, सबमिटेड किया। क्या सबमिट किया, that the workers are not directly employed by the company, ये जो वर्कर्स हैं ये कंपनी के द्वारा, द्वारा डायरेक्टली एम्प्लॉयड नहीं किए गए, डायरेक्टली रोजगार इनको नहीं दिया गया है, ठीक है। The council submitted that the labour camp was running smoothly. Council ने सबमिट किया कि लेबर कैंप जो है वो बहुत ही आराम से चल रहा था। And provisions been made for power supply, और प्रोविजन का मतलब होता है कि सुचारू रूप से चलाने के लिए जो निर्णय लिए गए थे वो कार्य, ठीक है, कार्य सुचारू रूप से पावर सप्लाई के लिए चलाए जा रहे थे, जिसमें फैंस था, लाइट, बत्तियां थी और उसमें टॉयलेट था। ये सभी चीज़ें बहुत ही आराम से चल रही थी। द काउंसिल आल्सो स्टेटेड, ये जो काउंसिल है, काउंसिल का मतलब होता है एक लोगों की परिषद जिसको हिंदी में बोलते हैं, ठीक है, कई सारे लोगों का ग्रुप होता है। The council also stated, stated का मतलब बोला उन्होंने स्टेटमेंट के फॉर्म में। स्टेटेड क्या कहा, that the company is regularly releasing payments to all sub contractors. Company जो है वो नियमित रूप से अपने पेमेंट्स को सारे मजदूरों को दे रही है। भाई आपने रख तो दिया लेकिन मजदूरों को पैसा भी तो मिलना चाहिए, तो जिस जो मजदूर जहां जहां थे उनको कंपनी ने इंश्योर कर दिया है कि उनको रेगुलरली पैसे भी मिलते रहेंगे। और ये चीज़ कंपनी ने स्टेट की कहाँ पर, हाई कोर्ट में। तो ये इस ये पैरा था, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। डेली आप पढ़ेंगे, मैं गारंटी देता हूँ, अगर आपने 21 डेज पढ़ने की आदत डाल ली और आप मेरे साथ लगातार बने रहे, क्योंकि ये एंडलेसली प्रोग्राम चलने वाला है। अभी हम शुरुआत बहुत ही छोटे-छोटे पैसेज से कर रहे हैं, बाद में हम बड़े-बड़े और कठिन पैसेज की तरफ भी बढ़ेंगे, लेकिन मेरा उद्देश्य है कि मैं उन लोगों की मदद कर सकूं जो जिनको इंग्लिश वाकई में नहीं आती है। और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको अगर आप न्यूज़पेपर दे दीजिए तो वो नहीं पढ़ पाते हैं। तो मेरा जो सिर्फ और सिर्फ मोटो वही है कि मैं उनको इंग्लिश सिखा सकूँ और उनके मार्ग की जो एग्ज़ाम देने में जो बाधा आती है, जो इंग्लिश है, वो उनकी दूर हो सके। तो आपको कैसा लगा आप मुझे बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो को शेयर करिएगा, क्योंकि जब ज़्यादा लोग देखते हैं तो एक मोटिवेशन आता है कि आज तो मुझे बनाना ही पड़ेगा, उतने लोगों का विश्वास भी हमारे साथ जुड़ता है। तो ये पैसेज आप प्राप्त कर सकते हैं, ये पूरा पीडीएफ फॉर्म, या आप हमारे KAG Education Telegram group पर आप जाकर, KAG Education नाम से है, KAG Education Telegram group पर आप जाकर ये पैसेज प्राप्त कर सकते हैं और ये पीडीएफ पूरी। और इस पीडीएफ में आपको ये इसका मैंने हिंदी ट्रांसलेशन भी कर दिया है और जितने भी इंपॉर्टेंट इसमें vocabulary थी उसको भी मैंने हिंदी और इंग्लिश में लिख दिया है। तो आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा। कल मिलते हैं, कल एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे और जल्द ही मैं इंग्लिश grammar की क्लासेस भी स्टार्ट करने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।